अगर आप बैंक निफ्टी का देखते हैं तो बैंक निफ्टी मुझे जो कुछ चीज़ें दिखा रही है यहाँ पर, तो थोड़ा सा एक कंफ्यूजन सा क्रिएट होने के टाइम पे है। दिख तो रहा है हमें सेलिंग के लिए, लेकिन ये सेलिंग के लिए आएगा कि नहीं आएगा इसके लिए थोड़ा सा कंफ्यूजन क्रिएट हो रहा है। क्योंकि आप अगर आप यहाँ पर देखते हो तो कहीं ना कहीं इस लेवल से एक बहुत बड़ा कैंडल बनाया था। आपको बिलीव नहीं होगा क्योंकि बहुत से लोगों को बिलीव नहीं कर भी नहीं पाएंगे, क्योंकि होता क्या है, हम एक्सपीरियंस के साथ साथ प्ले आउट करते हैं और उसके हिसाब से हम यहाँ पर चार्ट के साथ ट्रेड करते हैं, वहाँ पर पैसा भी बन जाता है। मेरी एंट्री एंड एग्जिट आप देखोगे तो आपको बिलीव ही नहीं पाएगा। यह हमारे यहाँ पर देखते हो तो मैंने एंट्री किया था पुट में, मैं तो एंट्री का टाइमिंग वगैरह सब देखा ना बंद कर दूंगा, क्योंकि लोगों को क्या हो रहा है, मेरे जैसे कॉपी करने की कोशिश कर रहे हैं, बहुत से लोग लॉसेस कर रहे हैं, तो उनके हिसाब से मुझे वो अच्छा नहीं लग रहा है कि वो लॉसेस करेंगे। इसके लिए यहाँ पर फिलहाल देखते हो तो बस six zero five and six zero seven, मतलब मैंने छह सौ पाँच पे एंटर किया था thirty seven thousand seven hundred का पी पे, एंड मैं निकल गया six sixty six seventy six पे मैं निकल गया। मुझे सत्तर पॉइंट का प्रॉफिट यहाँ पर इजीली मिल चुका था, तो मैंने प्रॉफिट को बुक कर लिया, मैं यहाँ से निकल गया था, क्योंकि प्रॉफिट को बुक करना जरूरी, क्योंकि सत्तर पॉइंट मुझे मिल रहे थे एक मिनट के अंदर अंदर एक सत्तर पॉइंट का प्रॉफिट मिल रहा था, तो मैंने वहां से बुक करके मैं वहां से निकल गया था। उसके बाद क्योंकि मैं निकलना मेरा डिसीजन काफी बढ़िया था, क्योंकि वहां से मार्केट वापस ऊपर भी आया, तो पुट अगर मैं देखता तो पुट में काफी, अगर यहाँ पर देखते तो पुट कितना नीचे वापस आ चुका है, उसी जगह पर कहीं ना कहीं आ चुका है। तो इतना ज्यादातर मैं यहाँ पर सेवन हंड्रेड का पुट लिया था ये सारा, तो यहाँ पर देखते तो काफी वापस उसी जगह पर आ चुका है। तो मेरा कहीं ना कहीं कुछ प्रॉफिट अब बचता नहीं, क्योंकि मैं जो मॉर्निंग में ट्रेड करता हूँ मैं कहीं ना कहीं मेरी एनालिसिस के बेसिस पे ट्रेड करता हूँ, मैं प्रॉपर मेरे माइंडसेट पे ट्रेड करता हूँ। तो फिलहाल के लिए बैंक निफ्टी में देखते हैं तो बैंक निफ्टी में मुझे जो क्लियरिटी कुछ आ नहीं रही है फिलहाल के लिए, क्योंकि बैंक निफ्टी अगर डेली चार्ट में देखा जाए तो डेली चार्ट में मार्केट कंटिन्यूसली फॉल करते हुए नीचे आ रहा था। अब यहाँ पर मुझे कहीं ना कहीं सेल कैसे करूंगा मैं, कोई कॉन्फिडेंस ही नहीं आ रहा है कैसे ट्रेड करेंगे, क्योंकि अगर आप यहाँ पर अच्छे से देखते हो तो आपको क्लियरिटी दिख ही रही होगी मार्केट की। मार्केट आप यहाँ से देखते हो तो one two three four five six seven eight eight candle continuously अगर ये रेड बना रहा है तो यहाँ पर कॉन्फिडेंस नहीं आएगा मार्केट को सेल करने के लिए, क्योंकि मार्केट खुद बता रहा है कि मैं क्या करने की कोशिश कर रहा हूँ, कुछ नहीं कर रहा हूँ। मार्केट कितना नीचे ऐसे गिरता है तो ऐसे थोड़ी ट्रेड कर सकते हो, और इसमें थोड़ा सा कंफ्यूजन हो जाएगा, डर भी लगेगा, क्योंकि डर लगना भी यहाँ पर जरूरी है। अगर डर लगेगा तो ही हम कंटिन्यू से समझ सकते हैं मार्केट में क्या होने वाला है, क्योंकि डर भी बहुत ज़्यादा जरूरी है यहाँ पर। और वही डर मुझे अभी फिलहाल के लिए बड़ी क्वांटिटी सेलिंग में लेने के लिए डर लग रहा है, क्योंकि इतनी सारी कैंडल बनने के बाद अगर मार्केट थोड़ा बहुत भी यहाँ पर रुकता, कुछ ग्रीन कैंडल्स बना देता, फिर जाकर सेलिंग के बारे में सोचते तो फर्क पड़ता है। मार्केट ज्यादातर गिरता है तो बहुत से लोग डरते हैं, लेकिन हमें डरने की कोई जरूरत ही नहीं, क्योंकि कोई फर्क नहीं पड़ता मार्केट क्या कर रहा है। अपने एनालिसिस पे भरोसा करो। यहाँ पर देखते हैं तो यहाँ पर अभी फिलहाल क्या हो रहा है, देखो यहाँ पर हो रहा है, ये बड़ी सी कैंडल बनी है, इस बड़ी सी कैंडल के अंदर अंदर फिर मार्केट यहाँ पर देखा जाए तो कंफ्यूजन सा क्रिएट करने की कोशिश कर रहा है, फिर थोड़ा सा ऊपर आने की कोशिश कर रहा है। यहाँ पर ये थोड़ा सा कहीं ना कहीं एक डराने की ट्राई कर रहा है, कोशिश कर रहा है, ये ऊपर आने की भी कोशिश कर रहा है। तो यहाँ पर कुछ क्लियरिटी नहीं आएगी, सेल भी नहीं कर सकता। अगर गलती से भी मार्केट अगर वापस ये thirty seven thousand six hundred के ऊपर ऊपर ट्रेड करने लगता है तो फिर तो ये बहुत बड़ा कंफ्यूजन क्रिएट कर जाएगा। सिक्स हंड्रेड के ऊपर अगर ये निकल जाता है तो बहुत बड़ा कंफ्यूजन क्रिएट हो जाएगा मार्केट में, यहाँ पर कुछ कर नहीं पाएंगे अच्छे से, क्योंकि मार्केट खुद बता नहीं रहा है कि मैं यहाँ पर कंफ्यूज हूँ। तो मार्केट खुद अगर जब बता रहा है तो मैं सेलिंग के लिए बिल्कुल भी इंटरेस्टेड था नहीं। मैंने एक एक ही बार एक मोमेंटम का मैंने एंजॉय किया, यहाँ पर मुझे अच्छा खासा मोमेंटम मिल गया, यहीं पर मैंने एंटर किया था और यहाँ पर मुझे प्रॉफिट हो गया। सेवेंटी पॉइंट का प्रॉफिट मैंने यहाँ पर बुक कर लिया, वो भी एक मिनट के अंदर के अंदर अंदर एक मिनट के अंदर अंदर मैंने क्लोज कर लिया। अब अगर देखो सिक्स हंड्रेड के आसपास आसपास ट्रेड कर रहा है, अगर ये सिक्स हंड्रेड के आसपास अगर ऊपर ट्रेड करने लगता है तो थोड़ा सा यहाँ पर तो कंफ्यूजन होगा ही होगा। देखते हैं कि सिक्स हंड्रेड के ऊपर ही कैसे ट्रेड करता है, फिर डिसाइड करेंगे। मैं थोड़ा सा अभी दस पंद्रह मिनट कंटिन्यूसली वीडियो ऑन रखूंगा, देखते हैं क्या होता है, फिर मैं आपको उस तरीके से अपडेट कर दूंगा कि क्या सेलिंग जाना अच्छा रहेगा या फिर बाइंग जाना अच्छा रहेगा, क्योंकि मुझे कहीं ना कहीं दिख ही रहा था यहाँ से मार्केट बाउंस करेगा, इसीलिए मैंने यहाँ पर प्रॉफिट बुक कर लिया था। क्योंकि जब दिखा रहा है मार्केट में क्या करने वाला हूँ तो उसके बाद मुझे रुकना कुछ अच्छा नहीं लगेगा, मेरे लिए तो कभी अच्छा नहीं रहेगा। ये देखो मैंने जैसे आपको बताया सिक्स हंड्रेड के ऊपर ट्रेड करेगा तो बहुत कंफ्यूजन क्रिएट करेगा। एंड यहाँ पर आप देखते हो तो सिक्स हंड्रेड के ऊपर निकल चुका है। एंड अभी सिक्स हंड्रेड के ऊपर जाने के बाद यहाँ पर थोड़ा क्लिक कर, यहाँ पर कंफ्यूज करेगा, यहाँ पर थोड़ा सा टाइम यहाँ पर रुकेगा, फिर देखते हैं कि कौन से ऊपर साइड में फटता है फिर नीचे साइड में फटता है। अगर ये ऐसे ही ऊपर जाता रहा तो फिर मैंने जैसे आपको बताया सिक्स हंड्रेड के ऊपर अगर निकलेगा तो कहीं ना कहीं कंफ्यूजन करेगा। अब ऊपर निकल चुका है, अब यहाँ पर हमें बाय करना कोई गलत मुझे नहीं लग रहा कि यहाँ पर कुछ बाय करके अच्छा मौका दिख सकता है, तो थोड़ा सा वेट करेंगे। देखा मेरा डिसीजन कितना राइट था, देखो मैंने डिसीजन कितना फास्ट लिया और अच्छा लिया। मैंने यहाँ पर पुट को बाय भी किया और यहाँ पर मैंने पुट को सेल भी किया। कितना मेरा डिसीजन परफेक्ट रहा, कितना परफेक्ट डिसीजन था मेरा। लेकिन यहाँ से आप वापस एक मुझे जिस तरीके से दिख रहा है कि रेड कैंडल यहाँ पर बन सकती है, इस टाइप की कुछ यहाँ पर एक रेड कैंडल बनती हुई दिख जाएगी हमें कि मार्केट ऑलरेडी इतना ऊपर जाया है, थोड़ा एक रेड कैंडल बनाने के बाद वापस ऊपर जा सकता है, तो रेड कैंडल दिख सकती है यहाँ पर। तो देखते हैं क्या रेड कैंडल बनती है या नहीं बनती है। मैंने तो एनालिसिस किया है, अगर बनी तो भी ठीक है, नहीं बनी तो भी ठीक है। एक रेड कैंडल तो यहाँ पर चाहिए। देखते हैं, थोड़ा मैं पंद्रह बीस मिनट तक, आधे घंटे तक यहाँ पर रुक जाऊंगा, देखते हैं मार्केट में क्या बनता है और कैसे बनता है, थोड़ा सा ऑब्जर्व करते हैं आपके साथ। यहाँ पर एक रेड कैंडल बनी या फिर यही रेड यही कैंडल रेड में शिफ्ट हो जाएगी मार्केट में, लेकिन यहाँ पर ये इसी जोन के अंदर इसी जोन के अंदर अंदर एक रेड कैंडल देखने को जरूर मिलेगी। एक कैंडल तो रेड बनती ही बनती है।
अगर ये ये रेड कैंडल बन गई तो इस टाइप की कुछ यहाँ पर रेड कैंडल बन जाएगी। देखते हैं, थोड़ा समझते हैं मार्केट को, कॉन्फिडेंस रखो खुद के ऊपर, मार्केट को समझने की ट्राई करो। मैं हमेशा बोलता हूँ मार्केट को समझो, ना कि ट्रेड करो। ट्रेड एक बार ना करो तो भी चल जाएगा, लेकिन मार्केट को समझो। मार्केट को समझोगे तो पैसा जरूर बनेगा। हम मार्केट को, एक ट्रेडर कभी भी सक्सेस होता है ना, वो अपनी एनालिसिस पे होता है, ना कि वो अपने कुछ किसी बाकी चीज़ों पे। तो आप भी अपने फोकस करो कि आप कर क्या रहे हो और आपको क्या पता है मार्केट के बारे में, ये ज़्यादा सोचने की कोशिश करो। अगर मुझे कैंडल पता है तो मैं कितना पैसा कमा सकता हूँ ये भी सोच लेना। कैंडल बनने का वेट करो, ज़्यादा गड़बड़ मत करो। मार्केट में बहुत कुछ चीज़ें दिखती है, जल्दबाजी करके यहाँ पर कुछ भी नहीं होगा, आराम से वेट करो। लेकिन रेड कैंडल अगर यहाँ पर बनती है ना, लेकिन फिर से अगर रेड कैंडल बनने के बाद भी अगर मार्केट ये रेड कैंडल को नीचे से फॉलोअप नहीं लेगा तो ये वापस यहीं से घूम के वापस ऊपर चला जाएगा। तो बहुत सारी चीज़ें देखनी पड़ती है मार्केट में जब आप मार्केट में ट्रेड करते हो तो, तो सब चीज़ों का एक कन्फ्यूजन होता है, सब चीज़ों का, बहुत सारी चीज़ों को अंडरस्टैंड करना पड़ता है, फिर जाकर यहाँ पर ट्रेड किया जाता है। देखो मेरा एनालिसिस अभी भी काम कैंडल ही क्लोज नहीं हुआ तो मेरा एनालिसिस कुछ भी नहीं बनता। मैं गलत भी हो सकता हूँ, मैं राइट भी हो सकता हूँ, दोनों साइड भी हो सकता हूँ, लेकिन एक यहाँ पर रेड कैंडल तो मैं एक्सपेक्ट कर रहा हूँ, जो एक रेड कैंडल इस टाइप की कुछ ना कुछ दिखनी ही चाहिए, इस टाइप की कुछ कुछ कहीं ना कहीं एक रेड कैंडल दिखनी चाहिए, एक रेड कैंडल यहाँ पर। और फिर उसके बाद देखते हैं कि फिर इसके ऊपर निकलेगा, अभी इसके नीचे जाएगा। ये एक रेड कैंडल दिखने के बाद ही डिसाइड होगा जो भी होना है। देखते हैं क्या होता है और कैसे होता है। मैं रॉन्ग भी हो सकता हूँ, मुझे कभी मेरे एनालिसिस पे कभी इतना ज़्यादा मतलब खुद के ऊपर ऐसा क्या बोलते हैं इसको कि हम इतना ज़्यादा ओवर कॉन्फिडेंस भी नहीं रखना चाहिए कि मैं जो बोल रहा हूँ वही हो, क्योंकि अगर मैं गलत भी होता तो भी मुझे कोई फ़र्क नहीं पड़ता, क्योंकि मैं पूरे एनालिसिस के साथ बैठा हूँ, मैंने यहाँ पर पूरा पूरा सोच समझ कर चीज़ें कर रहा हूँ, तो मुझे कोई इससे फ़र्क नहीं पड़ता अगर मैं रॉन्ग भी होता हूँ। तो उस चीज़ों को भी देखकर एनालिसिस करके ट्रेड करेंगे। एक रेड कैंडल तो श्योर श्योर है। मैं अभी जितना मार्केट ऊपर जाने की कोशिश कर रहा है ना, मुझे एक्सपेक्ट कर रहा हूँ मैं एक रेड कैंडल तो यहाँ पर बननी चाहिए। जितना मार्केट दिखाएगा मैं ऊपर जा रहा हूँ उतना मेरा कॉन्फिडेंस बढ़ते जाएगा। <clears throat> देखो बन नहीं रहे, बन नहीं रही है, मार्केट ऊपर जाता रह रहा है, जाता रह रहा है, जाता रह रहा है, लेकिन ऐसे अगर ये ऊपर जाता रहा ना तो ये बहुत जल्दी फेल भी हो जाएगा, फेल होल भी हो जाएगा। तो इसके लिए यहीं पर एक बार कैंडल बनाए फिर डिसाइड करिए क्या करना है। यहाँ पर देखते हैं, ऐसे कैंडल बना के हमने रख दी है, थोड़ी अच्छी बना देते हैं, इस टाइप की कुछ कैंडल बनेगी और फिर इसको थोड़ा सा नीचे वीक भी मिल सकता है।
<clears throat> bank nifty बिल्कुल रुकने की कोशिश नहीं कर रहा है। मेरा लिए ऊपर से लेकर मैंने बोला था सिक्स हंड्रेड के ऊपर निकल जाएगा तो फिर ये और भी थोड़ा ऊपर जा सकता है। देखो और भी ऊपर चला गया, भागते ही जा रहा है, भागते ही जा रहा है, नहीं बना रहा है बिल्कुल भी, कैंडल्स नहीं बना रहा है, बिल्कुल नहीं बना रहा है। मुझे इसने रॉन्ग प्रूव, गलत प्रूव कर दिया है, कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन यहाँ से अब इसको नीचे थोड़ा सा आना ही पड़ेगा, क्योंकि यहाँ से नहीं आया है तो यहीं से थोड़ा बहुत नीचे आएगा और फिर डिसाइड होगा ऊपर जाना है या फिर इसके बाद वापस नीचे जाना है। यहाँ से तो बनना ही चाहिए, कहीं ना कहीं एक रेड कैंडल तो बननी ही चाहिए, तब तक मार्केट को भी मजा नहीं आएगा और मार्केट खुद भी नहीं जाएगा। लेकिन मेरे लिए ज़्यादा से ज़्यादा मार्केट का अभी के लिए फिलहाल के में देखा जाए तो thirty seven thousand seven hundred seven eight hundred का लेवल पकड़ लो, एट हंड्रेड के आसपास। मैंने एक्सपेक्ट किया था कि यहाँ पर कोई रेड कैंडल बनाए, लेकिन ये थोड़ा ऊपर जाकर बना रहा है, तो ठीक है, इतना गया है तो इतना नीचे तो आना ही पड़ेगा और फिर देखते हैं क्या करता है ये। मार्केट के ऊपर आपका व्यू बनाओ, एक टू एक कैंडल टू कैंडल आपको समझ में आए ऐसी कोई जरूरत नहीं होती है। मेरा व्यू फिलहाल के लिए है कि मार्केट अब इतना ऊपर भी जाता है तो अब इसके ऊपर ऊपर इसको जाना थोड़ा सा डिफिकल्ट हो सकता है, या फिर ये थोड़ा बहुत नीचे आने के बाद इसको क्रॉस करके ऊपर जा सकता है। मेरा व्यू तो कहीं ना कहीं आज का थोड़ा सा एक साइडवेज टू अपसाइड ही दिख सकता है। निगेटिव मेरा व्यू है ही नहीं आज के लिए, क्योंकि निगेटिव होता तो मैं पोजीशन को मेरे होल्ड करता है इसके नीचे, लेकिन मैं नहीं कर पाया। देखते हैं मार्केट क्या करता है और कैसे करता है। अगर यहाँ पर ये अगर ये यहाँ तक पहुंचा ना नीचे के साइड में ये लेवल के आसपास, तो मुझे लग रहा है कि फिर ये इसी के बीच में कंटिन्यू बारह बजे तक रह जाएगा, इसी के बीच में अगर यहाँ तक पहुंचा तो। अगर यहीं से घूम गया तो ये वापस और भी अपसाइड मोमेंटम करेगा, जो लेके जाएगा उसको thirty eight thousand thirty seven thousand thirty seven thousand eight eighty तक भी लेके जा सकता है इसको, एट एटी तक भी लेके जाएगा। तो उससे पहले पहले देखा जाए तो एट फोर्टी तक भी लेके जाएगा मार्केट। लेकिन मैं फिलहाल के लिए ट्रेड करना पसंद ही नहीं करूंगा, क्योंकि सितंबर मंथ में इतना अच्छा पैसा बना चुके हैं ना कि अब मैंने एक ट्रेड लिया है मॉर्निंग में, उसमें पैसा भी बन चुका है, तो अब मैं थोड़ा सा वेट एंड वॉच करने वाला हूँ। देखो वन वे जा रहा है, वन वे जा रहा है, वाह। अगर ये वापस ऊपर अगर और भी ऐसा निकलेगा ना तो और ज्यादा भाग जाएगा, फिर रुकेगा ही नहीं, किसी के लिए भी नहीं रुकेगा, बहुत बहुत तगड़ा भाग जाएगा ये। अगर इसने thirty seven thousand eight forty को अगर क्रॉस कर गया ना तो ये ऐसे ही धड़ाधड़ धड़ाधड़ करके ऊपर जाएगा, क्योंकि यहाँ पर एक भी रेड कैंडल नहीं दिख रही है, इसका मतलब ये रुकने वाले में से दिख तो नहीं रहा है बिल्कुल भी। अगर एट फोर्टी को एट फिफ्टी को अगर क्रॉस कर देता है ना ऊपर के साइड में तो और बहुत बड़ा मोमेंटम करेगा। Thirty seven thousand eight fifty एंड दूसरी बात, आज फेड मीटिंग है, फेड मीटिंग है तो इसकी वजह से भी ये मोमेंटम बन रहा है। आज एनालिसिस कोई ज़्यादा काम नहीं करेगा, आज सारा खेल खेल खेलेगा मीटिंग का, न्यूज़, तो वो सारी चीज़ें चल रही हैं। तो चलो गाइस देखते हैं, थोड़ा बहुत मैं मेरा ट्रेडिंग को भी हैंडल कर लेता हूँ, क्योंकि स्टूडेंट्स को भी इंपॉर्टेंट मैसेज देने होते हैं, उनको भी डिटेल्स में सारी चीज़ें बतानी होती है, मार्केट कहाँ जा रहा है कहाँ नहीं जा रहा है। देखते हैं, मैंने जैसे बताया आपको एट फिफ्टी के ऊपर ऊपर देखते हैं क्या करना है, लेकिन एट फिफ्टी के ऊपर अभी मत बाई करो मार्केट को, थोड़ा बहुत मार्केट को वेट एंड वॉच करके फिर ट्रेड कर सकते हो। जैसे कि हमने डिसाइड किया था कि एट फिफ्टी के ऊपर अगर निकलेगा तो एक मोमेंटम कर सकता है, लेकिन एट फिफ्टी को क्रॉस नहीं कर पाया और वहीं से घूम लिया वापस नीचे। अब यहाँ से मार्केट को एक चांस है कि मार्केट यहाँ से वापस थोड़ा बहुत ऊपर जा सकता है। एंड वापस यहाँ पर अभी अगर मैं आपको जिस तरीके से बताता हूँ, मैं राइट भी हो सकता हूँ, मैं रॉन्ग भी हो सकता हूँ, उससे मुझे कोई फर्क नहीं पड़ता है। मैं अपने एनालिसिस पे भरोसा करके ट्रेड करने की कोशिश करता हूँ। अगर मार्केट यहाँ से नीचे आया, आए जैसे आया है अभी, मैंने आपको बताया कि अगर ये लेवल के पास, मैंने आपको पहले ही बता दिया, अगर ये लेवल के पास तक अगर ये पहुंच गया फिर उसके इसको बहुत ज़्यादा पेन हो जाएगा फिर से वापस जाकर ये लेवल को क्रॉस करने में बहुत ज़्यादा। तो इसको घूमना है तो यही से घूमना पड़ेगा, फिर जाकर ये क्रॉस करने की कोशिश कर सकता है। लेकिन ये जितना नीचे आ रहा है उतना मुझे कहीं ना कहीं अब इस पर ऊपर थोड़ा सा डाउट लगने लगेगा, क्योंकि वापस से अगर ये कैंडल के इस पर अगर आसपास आता है फिर थोड़ा सा दिक्कतें क्रिएट कर सकता है। ये घूमना है तो यही से इसके लिए बेटर चांस है कि एक ग्रीन कैंडल बना दे। यहाँ पर हाईली पॉसिबल है कि एक ग्रीन कैंडल दिख जाएगी हमें, हाई पॉसिबल कि यहाँ पर एक ग्रीन कैंडल दिख सकती है इस टाइप की कुछ। देखो ग्रीन बनने लगी, बन गई ना। यही होता है, चीज़ों को समझो, मार्केट को अंडरस्टैंड करो, फिर ट्रेड करो, क्योंकि यही सारी चीज़ें यहाँ पर है जो आपको यहाँ पर एक प्रॉफिटेबल ट्रेडर बना सकती है धीरे धीरे कर कर। यहाँ पर मैंने आपको बोला था ग्रीन कैंडल, यही कैंडल अब ग्रीन, मैंने बोला था कि इसके नीचे यहाँ तक नहीं पहुँचना चाहिए, अगर यही से घूमता है तो इसके लिए बेस्ट चांस है। तो देखो यही से घूम रहा है, बहुत बढ़िया चांस है कि देखते किस तरीके से मोमेंटम करता है। मैंने इसीलिए आपको बताया कि यहाँ से घूमना चाहिए एंड एग्जैक्टली वही से घूमा। इसमें मैं कोई ग्रेट या कोई ऐसा नहीं बनता, लेकिन चीज़ें समझ जाते हैं, पैसा बनने लगता है अगर चीज़ों को समझ जाए। लेकिन फिलहाल के लिए मैंने जैसे आपको बताया thirty eight thousand sorry thirty seven thousand या thirty seven thousand eight fifty के ऊपर नहीं निकलता तब तक आप ट्रेड मत करो। इसके ऊपर ही आपको बहुत बड़ा अच्छा खासा मोमेंटम मिल जाएगा। और इसके नीचे अगर आप जब तक मार्केट आप वापस जाकर आपको कहीं ना कहीं thirty seven thousand five hundred के नीचे नहीं निकलता, आपको मार्केट को सेल मत करो, क्योंकि इसके बीच में रहेगा तो ये एक साइडवेज मार्केट देखने के लिए मिल सकता है। इसके ऊपर जाएगा तो एक ही एक अच्छा खासा मार्केट देखने के लिए मिल जाएगा। जैसे मैंने बता दिया था आपको घूमने के लिए यही से घूमना चाहिए। कैंडल भी बन रही है, बहुत अच्छा। एंड फेड मीटिंग की वजह से थोड़ा सा न्यूज़ वगैरह मार्केट में फ्लो होगी। मैं न्यूज़ वैसे फॉलो नहीं करता हूँ, लेकिन मार्केट अगर कोई दिखा रहा है तो उसको देखना भी चाहिए, ऐसे नहीं कि बस देखना नहीं चाहिए, देखना भी चाहिए।
इस टाइप की एनालिसिस करो। मैं सुबह ही बोल रहा था कि यहाँ पर एक कैंडल बननी चाहिए, रेड बनी नहीं। हम हर बार सही नहीं हो सकते। अब हमेशा याद रखना, आप कोई ना कोई मार्केट का एक मोमेंटम कैच करोगे, पूरा पूरा कैच नहीं कर सकते। जैसे कि यहाँ पर देखो क्या हुआ, मस्त मोमेंटम आया, बोला यही से घूमना चाहिए था और घूम गया अच्छी खासा। अब वापस एट फिफ्टी को क्रॉस कर रहा है, तो अब इसके बाद मोमेंटम निकलेगा तो काफी बढ़िया मोमेंटम आ सकता है मार्केट में, काफी बढ़िया मोमेंटम आ सकता है, देखते हैं। लेकिन ये फेड मीटिंग है तो थोड़ा सा संभल कर ट्रेड करना पड़ेगा, क्योंकि अच्छी बात है यहाँ पर एक कैंडल बन रही है। अब इस कैंडल के बाद अगर वापस इसको हाई को अगर क्रॉस कर जाता है तो एक अच्छा खासा मोमेंटम मिलने के देखने के लिए मिल सकता है, जो आपको लेके जाएगा नियर अबाउट प्राइस देखा जाए तो thirty seven thousand nine fifty के आसपास आसपास thirty seven thousand nine nine fifty के आसपास आसपास आपको लेके जा सकता है। मतलब सौ डेढ़ सौ पॉइंट के मोमेंटम इजीली मिल जाएगा। यहाँ पर कैंडल तो बन रही है, देखते हैं अब इसको अगर ये क्रॉस कर जाता है वापस से, इसके नीचे नहीं आना चाहिए एंड इसको क्रॉस करना चाहिए। अगर ऐसा होता है तो एक मोमेंटम बनेगा ये, अदरवाइज नहीं बनेगा, फिर ये फेल हो जाएगा। इसके नीचे आएगा तो फिर दिक्कतें क्रिएट करेगा। ये न्यूज़ की वजह से कुछ फ्लक्चुएशन दिख रहा है, this news कुछ ना कुछ तो न्यूज़ का फ्लक्चुएट दिख रहा है, वरना मार्केट ऐसे नॉर्मली ट्रेड नहीं करता है। न्यूज़ का फ्लो चल रहा है मार्केट में, ये तो क्लियर हो चुका है, अभी न्यूज़ का फ्लो चल रहा है। देखो खत्म, this is about news, news news, बाकी कुछ भी नहीं है। This is a news. दस बजे मीटिंग था, इसके वजह से न्यूज़ पहले ऊपर भी गया फिर नीचे भी गिर रहा है। This is, यहाँ पर आपका कोई एनालिसिस काम नहीं करेगा, कोई एनालिसिस काम नहीं करेगा, सब कुछ फेल। देखो ये फेल ही हो रहा है, सब कुछ फेल। इतनी बड़ी कैंडल ऐसे नहीं बनती मार्केट में, और ऐसा बनना भी नहीं चाहिए था। तो ये सारा न्यूज़ का खेल चल रहा है। मैं मेंबर्स के लिए भी डाल देता हूँ, news flow in the market, market को टच मत करो। अब मार्केट को थोड़ा ऊपर साइड जाना बहुत मुश्किल हो जाएगा।
ऐसी कैंडल कभी नहीं बनती, ऐसी कैंडल बन रही है मतलब क्लियर है। मैं कभी न्यूज़ को फॉलो नहीं करता, लेकिन ये कैंडल देखकर मैंने आपको बता दिया था ना, इसके नीचे नहीं आता तो फिर वापस जाकर अगर इसको हाई क्रॉस करता तो एक मोमेंटम मिल सकता था, लेकिन यहाँ पर वो बना नहीं। यहाँ पर क्लियर क्लियर मार्केट ने बता दिया कि मैं कुछ इसके नीचे जब निकला ना तभी मैंने बोला कि अभी फेड हो चुका है, आपको जैसे मैंने पहले बता दिया था। फिर अभी मेरे लिए कोई व्यू नहीं है, अभी आज मेरे लिए मार्केट वॉलेटाइल है, खत्म। आज का दिन मेरे लिए पूरा पूरा खत्म है, पूरा वॉलेटाइल मार्केट देखने के लिए मिलेगा, कुछ भी नहीं है यहाँ पर, पूरा पूरा वॉल्यूम है, खत्म सब कुछ। यहाँ पर आज के लिए मेरे लिए कोई अच्छा खासा मोमेंटम नहीं मिलेगा। ये न्यूज़ की वजह से इतना नीचे भी आया, वापस ऊपर भी जा सकता है, सब कुछ करेगा, लेकिन I am not interested, मैं अभी इंटरेस्टेड नहीं हूँ, क्योंकि इतना नीचे आने के बाद वापस ऊपर जाएगा, क्रॉस भी करेगा तो भी कोई मैं ट्रेड नहीं करने वाला। कंडीशन को समझो, कंडीशन बनेगी तभी ट्रेड करेंगे, विदाउट कंडीशन कोई काम नहीं करते। यहाँ पर ये क्या होता है, ऐसी कैंडल थोड़ी होती है, यहाँ पर नीचे आता है फिर ऊपर जा रहा है, this is clear clear news. Okay, फिर यहाँ पर डन कर देते हैं क्योंकि पूरा पूरा न्यूज़ ही दिख रहा है, यहाँ पर कुछ दिख नहीं रहा है। तो देखते हैं कभी नेक्स्ट टाइम मैं इस तरीके से वीडियो बनाने की कोशिश करूंगा। अभी के लिए फिलहाल यहाँ पर यही बंद करते हैं। मैं मिलता हूँ आपको नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye everyone, take care.